हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी ये मॉर्निंग का टाइम है तो मॉर्निंग का सभी काम निपट चुका है। इस टाइम में चांदनी बर्तन धो रही थी। बर्तन धोने के बाद वो बर्तन वर्तन अंदर करी। मैं पूरे घर की साफ़ सफ़ाई की, झाड़ू और बर्तन तो चांदनी धो देती है तो वो धो रही है। और देखिए ये सभी जगह हम साफ़ सफ़ाई कर दिए हैं। घर लिपाई नहीं हुआ है, सो कैसा ख़राब लग रहा है। यहाँ पर चांदनी बर्तन धो चुकी है। अभी जो भी की साफ़ नहीं की है, बर्तन अंदर करके वो जो भी की साफ़ कर देगी। यहाँ पर मैं खाना चढ़ाई हूँ तो देखिए ये आलू और लौकी की सब्ज़ी बनेगी और सोयाबीन बरी की। तो अभी मैं कट करने के लिए बैठ जाऊँगी। खाना टपक जाता है, जब तक पक जाता है तब तक हम सब्ज़ी बना करके कट करके तैयार रखेंगे, ताकि हम जब खाना उतर जाएगा तो हम फटाफट चढ़ा देंगे खाना। और <clears throat> अभी साफ़ सफ़ाई का दिन तो आ ही गया है, कल आज नहीं हो पाएगा पूरे घर की साफ़ सफ़ाई, आज मैं नहीं करूँगी, कल करूँगी। इस साल का लास्ट दिन में मैं पूरे घर की साफ़ सफ़ाई करूँगी। तो यहाँ पर देखिए अभी मैं कट कर रही हूँ लौकी। सभी काम निपटाने के बाद मैं खाना वाना बनाने के लिए बैठ गई हूँ। बच्चे खेल रहे हैं बाहर, इनके पापा भी हैं बाहर में बैठे हुए, क्योंकि धूप निकली होती है बहुत ही अच्छी सुबह में, तो बाहर पर ही बैठे हुए होते हैं सभी कोई। तो यहाँ पर मेरा खाना पक चुका था, उसके बाद मैं ये सब्ज़ी धोने के लिए डाल दी थी एक बाल्टी में, उसके बाद मैं धो करके निकाल दी हूँ। अभी मैं डाल देती हूँ ये सोयाबीन बरी, इसको भूंज के डालेंगे। और आलू चना सोयाबीन बरी की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी थी। मैंने बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड किया था इसको, लेकिन क्या कहें मेमोरी खाली कर रही थी तो एक दो वीडियो मैंने हटा दिया है गलती से। तो यहाँ पर देखिए मैं चढ़ा रही थी सब्ज़ी, तो यहाँ पर हम डाल देते हैं फ़ोरन के लिए ये मिर्चा, क्योंकि पेस्ट नहीं डालने वाले, बिना लहसुन का डाल सब्ज़ी बना रहे हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है, बस मसाला भुंजाना चाहिए तो कोई भी सब्ज़ी अच्छा बनता है, लहसुन हो या नहीं। तो यहाँ पर मेरा मिर्चा भुंजा रहा है, बस मिर्चा मिर्चा को दिए हैं एक तो और प्याज डाले हैं। तो, तो मिर्चा और प्याज सभी को भूंज रहे हैं। भूंजने के बाद हल्का भूंज लिए थे, उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं चना। चना को भी भूंज लेंगे अच्छी तरह से और उसके बाद इसमें डालेंगे सब्जियां। तो इसको भुंजाने के लिए एक दो मिनट भूंज लेते हैं, उसके बाद ये अच्छे से भूंजा जाता है तो हम डाल देते हैं इसमें ये सब्जी। सभी को धो करके हम रख दिए थे, बस भुंजाया अभी हम डाल दिए हैं और इसको हम चला करके अच्छे से ढक देंगे कुछ देरी तक। उसके बाद हम घोल वोल तैयार करेंगे, जो घर पर रोज़ डालते हैं ना पाउडर हमारे जो डिब्बा में रखे हुए होते हैं, उसी को हम डालेंगे एक कटोरी में घोल करके। और हमारा सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी थी, लेकिन इसके आगे वाला वीडियो मैंने गलती से हटा दी है तो आप लोगों को दिखा नहीं पाई। उसके बाद देखिए ये दोपहर का टाइम था, तो दोपहर में सभी दुकान उकान निकालने के बाद बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है मेरा घर।
और मेरे पास रोहन आ जाता है तो फिर मैंने वीडियो भी वॉइस ओवर भी कर नहीं पाता है, हमेशा मेरा साथ ही रहता है। हाँ बाद में देंगे ना, तुम चल जाओ उधर, अभी हम काम कर रहे हैं, ठीक। यहाँ पर देखिए रोहन बर्तन निकाल रहा है अपने के लिए सब्जी बनाने के लिए। मैं यहाँ साफ़ सफाई कर रही हूँ होटल के बाद। होटल के यहाँ पर सब्जी उब्जी बनती है तो बहुत ख़राब हो जाता है, यहाँ पर देखने लायक भी नहीं रहता है। तो फिर यहाँ पर मैं झाड़ू कर रही हूँ, पोछा कर रही हूँ, टेबल को पोंछ दी हूँ पानी मार के, और अभी यहाँ पर साफ़ कर रही हूँ। आज लिपाई नहीं करूँगी मैं, कल पूरे घर की लिपाई पुताई होगी, मतलब पुताई नहीं होगी, लिपाई होगी गोबर और मिट्टी से। तो यहाँ पर देखिए हम पूरे घर की झाड़ू कर देते हैं एक बार, क्योंकि शाम का टाइम है तो पूरा घर पूरा बिखरा पड़ा होता है। दोपहर में भी साफ़ सफाई के बाद कितना कचरा निकलता है, रोज़ दिन बहुत सारा कचरा निकलता है मेरे घर घर पर, क्योंकि होटल की काम होती है, उसमें कागज़, प्लास्टिक, प्याज के छिलके, लहसुन के छिलके, ये वो सब कुछ फैला हुआ होता है। तो फिर झाड़ू करके निकालते हैं ना तो बहुत सारा कचरा निकलता है। तो साफ़ सफाई हमेशा अगर दिन भर भी करते रहे ना तो हमेशा ही गर्दा निकलता हमारे घर पर। मिट्टी का घर है तो फिर मिट्टी भी निकलते हैं, और लिपाई छपाई भी एक दो दिन से नहीं हुई है तो फिर घर भी ख़राब लग रहा है। कल आप देखते हैं पूरे घर की लिपाई करेंगे, क्योंकि जनवरी भी आ गई है, नया साल, तो नया साल में नया नया घर को भी तो तैयार करनी होती है। तो यहाँ पर देखिए मेरा झाड़ू हो गया है पूरे घर की, यहाँ पर बोरा बिछा देते हैं और उसके बाद देखिए आंगन को भी झाड़ू कर देंगे। और अभी यहाँ पर देखिए कितना सारा कचरा दिखाई दे रहा है। जब भी झाड़ू करो तो बहुत ज़्यादा कचरा निकलता है हमारे घर पर, क्योंकि बच्चे हैं, कुछ ना कुछ तो करते रहते हैं, तो उसके वजह से और भी ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो अभी मैं सभी को झाड़ू कर लूँगी, उसके बाद मैं सभी को फेंक दूँगी। यहाँ पर बच्चे कपड़े भी, हाँ जाओ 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 नीचे उतर के जाओ। और रोहन मुझे कभी कभी मिस्टेक भी कर देता है, डिस्टर्ब कर देता है। हाँ जाओ, हाँ ठीक है जाओ। यहाँ पर देखिए तो रोहन था मेरे पास, वो भी कभी-कभी मुझे बहुत ही परेशान करता है। आजकल ठंड का दिन है तो मुझे छोड़ता भी नहीं है, तो फिर वो साथ में रहता है। तो मैं वॉइस ओवर भी करती हूँ तो बीच बीच में वो भी बोल देता है, तो इसके लिए सॉरी। और यहाँ पर देखिए ये दोपहर के टाइम में भी कितने सारे बर्तन हो जाते हैं। अगर चांदनी नहीं होती मेरे के लिए तो मुझे बहुत ही परेशानी झेलनी होती है इस ठंड में भी। तो यहाँ पर देखिए मैं इधर भी झाड़ू कर देती हूँ। उसके बाद मेरे मम्मी पापा भी बाहर में धूप में बैठे हुए थे। ये दोपहर के टाइम में शाम होने वाले हैं, तो ये स्वेटर वेटर पहन रहे हैं और मम्मी ला कर के दे रही है शॉल और स्वेटर। उसके बाद यहाँ पर आग जलाते हैं, तपाते हैं। मैं यहाँ चूल्हा की लिपाई करूँगी अभी, पहले ये है ना उसको हम जला लेते, मतलब बाहर फेंक देंगे जो ये कचड़े हैं उसको, क्योंकि यहाँ पर भी ठीक नहीं लगता है देखने में। तो यहाँ पर हम जमा कर लेते, इकट्ठा कर लेते हैं।
फिर कुछ बर्तन या तो सामान में उठा मतलब कुछ जो कर, कचरा फेंकने वाले होते हैं ना, उसमें उठा करके हम फेंक देते हैं। तो मैं कुछ लेने गई थी उठा करके फेंकने के लिए, उसके बाद में वहाँ पर कचरा था उसको फेंक लिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम कोयला जलाते हैं तो कोयले में छोटे छोटे टुक मतलब बच जाते हैं। तो उसको हम देख करके अच्छे से रख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर राख होता है, उसको हम निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पर लिपाई करके छोड़ देंगे, क्योंकि आज इसमें हम नहीं खाना बनाने वाले। कम खाना मतलब है खाना तो बस उसको गर्म करनी है तो बस सब्ज़ी केवल बनाना है तो इसमें चूल्हा आज नहीं जला रहे हैं, बस अंदर में गैस से ही बना लेंगे। तो पहले यहाँ पर लिपाई पुताई करके छोड़ देते हैं ताकि सुबह के लिए नहीं लिपाई करना होगा, बस झाड़ू करना होगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं लिपाई कर रही हूँ। ऐसे तो मुझे मन करता है ना लिपने का तो मैं कभी भी लिप देती हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए मैं चूल्हा की लिपाई कर रही हूँ और यहाँ पर लिपा पोता हुआ रहता है ना तो देखने में अच्छा लगता है। कहीं अचानक से घर में घुस जाओ ना तो अच्छा चमकता है चूल्हा, तो फिर देखने में अच्छा लगता है, मन को खुश भी लगता है कि हाँ हमारा चूल्हा बहुत ही सुंदर है देखने में। और कोई भी देख लेगा तो फिर अच्छा लगेगा उनको भी कि हाँ यहाँ पर साफ़ सफाई रखते हैं चूल्हे के पास में। तो इसलिए लिपाई छपाई मैं हम हमेशा करती रहती हूँ। यहाँ पर काला काला सा चूल्हा हो जाता है तो फिर देखने में ख़राब लगता है, तो इसलिए मैं लिपाई करती रहती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं चूल्हा की लिपाई कर देते हैं। नहीं है, जाओ ना तब हम अभी आ रहे हैं ना। हाँ जाओ, तुरंत आएँगे। हाँ अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है, हम आ रहे हैं, चलो। तो यहाँ देखिए पूरा हो गई है लिपाई करने की और मेरे पास रोहन फिर से आ गया। हाँ बेटा हाँ, तो फिर हम आ रहे हैं ना, थोड़ा सा काम है। हाँ हाँ ठीक, जाओ। तो यहाँ पर देखिए मेरा लिपाई पूरा हो चुका है। और रोहन भी बोल रहा है कि चलो माँ बाहर, मुझे खेलना है। उसका सहेली एक है ना, सहेला नहीं सहेली, तो वो नहीं आई है, इसके लिए वो बोल रहा है कि नहीं आई है। साड़ी पहन ले, ठीक है ठीक है, आज बाज़ार जाने वाले हैं हम लोग। तो रोहन बोल रहा है साड़ी पहन लो माँ, हम लोग बाज़ार चलेंगे। तो यहाँ पर सब्ज़ी चढ़ा रहे हैं हमें, ये रात का खाना है। आज हम आप लोगों को बताया कि आज कोयला का चूल्हा नहीं जलाएंगे। तो फिर हाँ बेटा हम आ रहे हैं, चलो ना चलो ना, खाना खा के नहीं जाएंगे ना, जल्दी जाएंगे। यहाँ पर जीरा डाल दिया है, मिर्चा डाल दिया है। उसके बाद हम प्याज डालेंगे। तो टमाटर बरी और आलू की सब्ज़ी बनेगी। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं प्याज, इसको भूंज लेंगे अच्छी तरह से। बहुत दिनों के बाद बन रहा है आज टमाटर की चटनी, तो अच्छे लगते हैं कभी-कभी इस तरह से बनाने से भी। तो हम इसमें डाल देते हैं और भूंजेंगे अच्छी तरह से। ये रात का खाना है, रात को मैं शूट करने के लिए तो सोचती हूँ, लेकिन देखिए अभी भी लाइट नहीं है। क्या लाइट हम लोग तो चलाए हैं, यहाँ पर रोशनी खड़ी है और ये मोबाइल के लाइट से मेरा वीडियो बन रहा है। बहुत ही दिक्कत होती है दोस्तों हमारे यहाँ, लेकिन क्या करें, वीडियो भी तो रोज़ दिन डालना पड़ता है। यूट्यूब मुझे मतलब आ ही गए हैं तो फिर मुझे छोड़ने का मन भी नहीं करता है, व्यूज आए चाहे ना आए, लेकिन मैं रोज़ दिन बनाती रहूँगी, डालती रहूँगी, चाहे जैसा भी हो। आप लोगों को पसंद आए या ना आए तो आप लोग बताइएगा ज़रूर कमेंट में। और हाँ, नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप ही लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो मुझे ही कुछ जोर नहीं मिलेगा, तो मैं भी वीडियो कैसे बनाऊँगी, इसलिए आप लोग ज़रूर सपोर्ट करिए, मुझे आगे बढ़ाने की कोशिश करिए, ताकि मैं भी कुछ नहीं तो फिर थोड़ा बहुत तो आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर आलू और टमाटर और ये मटर डाल देंगे। मटर की सब्ज़ी मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है। मेरे हस्बैंड का पसंद की सब्ज़ी बनाई थी ये रात के टाइम में। तो अब हम डाल देते हैं सभी को, उसके बाद नमक डाल देंगे ताकि ये जल्दी पक जाएंगे। बोलते हैं कि आलू और टमाटर नहीं पकता है, पकता है दोस्तों, थोड़ा लेट लगता है, लेकिन इसमें नमक डालना पड़ता है। तो नमक डाल देंगे तो ये पक जाएगा, गल जाएगा। तो इसको हम अच्छे से थास लेंगे। उसके बाद हम इसमें जो आज भी हम बना रहे हैं बिना लहसुन वाला, आजकल मैं अधिकतर बिना लहसुन वाला बनाती हूँ और लहसुन गर्मी में खाना चाहिए, लेकिन क्या कहें थोड़ा सा के लिए हम नहीं डालते हैं और लहसुन लहसुन नहीं डालते हैं, बस डालना होता है तो फिर उसको हम छील लेते हैं और फ़ौरन वौरन डाल देते हैं। और पिसा हुआ हमेशा रहता है मसाला, तो फिर ये लहसुन को केवल कैसे पीस सकते हैं, इसलिए नहीं डालते हैं ज़्यादातर। तो यहाँ पर ढक दिए हैं। उसके बाद देखिए ये कुछ देरी के बाद पक के पूरा गल गया था, बहुत ही अच्छा बन के तैयार हो गया था। इसमें हम अभी डालेंगे घोल मसाले का। देखिए हम बना करके तैयार रखे हुए थे इसको पकने से पहले, और अभी हम डाल दिए। इसको भूंज लेंगे कुछ देरी का तक धीमी आंच में। इसको जितना भूंजो उतना ही अच्छा लगता है। इसमें फिर से आ गया रोहन मेरा पास। हाँ मम्मी, हाँ अच्छा दें नहीं आई है, उसको पकड़ के लाने जाएंगे अभी। हाँ, यहाँ पर खाना जो गर्म करना था उसको हम पानी दे दिए हैं। उसके बाद हम इसमें, हाँ बेटा, हाँ हग्गीज <laughs> मेरे बच्चा को हगिस बहुत पसंद है। खाना गर्म हो गया, सब्जी पक गया, अब सभी को खाना देंगे। देखिए कितना सुंदर मसालेदार वाला सब्जी बना है। सभी के लिए खाना निकालेंगे, पहले तो बच्चे को खिलाएं। हाँ बेटा, दाल नहीं, आलू मटर टमाटर की सब्जी बनाई।